अब हम आते हैं मिठुन राशी, मिठुन राशी के अंदर भी तीन नक्षत्र आ जाते हैं शोता गणु कौन कौन से? मरिक्षरा के दो चरंड, आर्द्रा के चार चरंड और पुनुर वसू के तीन चरंड ठीक है? तो जब हम बात करते हैं मिथुन राश्री की तो मैंने आपको बताया था कि मिथुन राश्री के जो अधिपती हैं वो बुद्धी है तो ये लोग बहुत बुद्धी जीवी होते हैं ये लोग बात करने में बड़े वाक चातुरी और इनके अंदर बहुत होता है तो वैसे ही मैं आपको बतारी हूँ, ये तो हुई मजाग की बाद, मिथुन राशी में अगर आपका मिर्खशरा नक्षट्र, देखे दो चरण तो हमारे वरिशब राशी में चलेगा मिर्खशरा के, बाकी बचे दो, तो वो बाकी के जो दो चरण बचे हैं, वो हमारे तो फिर वही बात भी इनका तीसर और चौता चरण याने की इनका तो व्रिशव राशी में जो प्रत्रम और दूतिय चरण की उर्जा थी उससे भी ज्यादा उर्जा आ गई हाई लेवल उर्जा बिलकुल मतलब आप समझ लेजे सूरिय का गोला हुए इस तरीके का एक एनर्जी सोर्स ऐसा प्रचंड मंगल का उर्जा इनके अंदर आई वी है तो जो मित्वन राशी में अगर मिर्क्षर आके होंगे तो वो तो और भी अत्यधिक हाई उर्जा वाले इतना कि पतले उनसे संचालित हो भी पाएगी इतनी उर्जा की नहीं तो ऐसे लोगों को तो खास करके मैं कहना चाहते हैं जिमिंग जरू किया करिए उर्जा का थोड़ा सा वहां पे निकलेगा क्योंकि अत्यदिक रूप में कोई उर्जा भी हमारी हानी का कारण हो जाती ह तो क्रोध में निकलने लगते हैं बात पर गुसा बात पर चिलाना ऐसे निकलने लगते हैं तसको संचालित करने की कोशश आपको करनी है दूसरी बात हम यह देखते हैं कि मंगल आ गए है तो जो स्वास्त है वो पित से खराब हो गरमी से जैसा मैंने समझाया व्रिशब जिनका मित्तुन्राशी में मिक्षरा तृतिय चौथा चरण उनको गरम चीजों से परहेस करना है अथ्यदिक चट्कीला अथ्यदिक खटा चाट मसाला और चटपटा खाना गर्मी देने वाला खाना बहुत ज़ादा आम तो यह सब आपको जो है और room temperature की चीज़े, ठंडी चीज़ों का सेवन कीज़े रात के समय तो खास करके कुछ गरम मत खाईए ठीक है? धन्यवाद अब हम बात करेंगे मितुन राश्री में आद्रा नक्षत्र की मितुन राश्री में आद्रा नक्षत्र जो आ रहा है उसके चार चरने मैंने आपको बोला कि हर एक चरन की जो विशेष्टा है इसके हम बाद में कभी बात करेंगे अभी तो मैं उपर उपर की बाते आपको बता रहे है और इससे आप समझ जाएंगे कि कितनी विभिनताएं स्वभाग में आ जाती है और किस प्रकार आती है तो जोतिश का है चमतकार आप अपने आप समझे और इसके लिए रिश्यों को प्रणाम जरूर कीजेगा जिन्होंने ये खजाना हम लोगों के लिए छोड़ा है तो मिथुन राश्री में जिसका आद्रा नक्षत्र है आद्रा नक्षत्र के अधिपती हो गए राहू तो ये व्यक्ति जो होगा बुद्ध के तो सारे गुण आई जाएंगे क्योंकि मिथुन राश्री के अधिपती बुद्ध है लेकिन राहू के भी गुण आएंगे अगर आद्रा नक्षत्र है यानि कि सीबियाई इंस्पेक्टरों जैसी एक कॉलिटी होगी इंट्यूटिफ पावर्स कौन क्या कर रहा है अच्छा ये वो कर रहा है एकदम गट फिलिंग बता देगी ये कर रहा है सिक्स सेंस बड़ी उजागर होगी और साथ ही कैमरा को फेस करने में बड़ा मज़ा आएगा मीडिया बड़ा अच्छा लगएगा किसी भी तरीके से मीडिया से जुड़ना शूटिंग्स करना या फिर गाना गाना कैमरे पे आना मतलब इस तरीके की भी रुचिय हम देखते है फोटोगरफी में इंट्रेस्ट कुछ इस तरीके की चीज़े इनके जीवन में हम ज़ादा देखेंगे इनकी परस्नालिटी में हम ज़ादा देखेंगे साथ ही मैं बताना चाहती हूँ साथ स्वास्थे के पॉइंट उफ्यू से जब आद्रा नक्षत्र हो जाता है तो वात के आकरमेंट जादा होते हैं यानि की वायू का आकरमेंट जैसे कि मैंने बोला जबी वायू का आकरमेंट से स्वास्थ बिगणने की संभावना ज्यादा हो जो आद्रा नक्षत्र में देखी जाती है तो हम यही कहेंगे कि आपने प्राणायाम और योगा नहीं छोड़ना ये आपकी वायू को जो आपके शरीर के भीतर भी वायू होती है प्राणपान व्यानुदान समान और जो बाहर होती है इन सभी वायू को संचालित करता है इनको अच्छी तरीके से बैलंस करता है तो प् प्रशानी हो सकती है ठीक है तो यह आपके स्वास्थे के लिए आपको एक अन्मोल सजेशन दिया गया जिसका आप प्लीज आप इसको follow कीजेगा अब हम आगे हैं पुनरवसु नक्षत्र पे मिथुन राशी में जिनका पुनरवसु नक्षत्र है उनके पुनरवसु नक्षत्र के तीन चरण आते हैं प्रथम दूतिये और तीसरा चरण हर राशी मैं मैं बोलती हूं की चरणों के divisions के बारे में आगे बात करेंगे कि प्रत्भर में क्या विशेस्था है दूसरे में क्या है तीसरे में क्या है फिलाल हम यह बता रहे है कि मिठुन ₰ाशी जिन बुद्ध है उसके अंदर अगर पुनरवसु नक्षत्र में अगर आपका जनम हुआ है तो पुनरवसु नक्षत्र के जो अधिपती है वह देव गुरु ब्रिहस्पती जो है वह आपके इस नक्षत्र के अधिपती है तो यहां तो आए बुद्ध जी और यहां आगे देना समझदारी से हर कार्य करना और दूसरा आगे गुरुयानी की ज्ञानवान भी होंगे इनको spirituality में इंटरेस्ट होगा इनको अपने religion की बातों में इंटरेस्ट होगा इनको ज्ञान अर्जित करने की घूख लग से लगी रहेगी कि मुझे ज्ञान अर्जित करना है तो ये combination बहुत ही खुबसूरत हो जाता है और हम देखते हैं कि जो मिथुन राशी वाले लोग ब्रिक्षरा में पैदा हुए हैं उनमें तो थोड़ा क्रोध जादा होगा लेकिन ये शांत सभाव के होंगे ये होंगे और जो मिथुन राशी के लोग आध्रा नक्षत्र में पैदा हो है वो भी थोड़े से क्रोधी हो सकते हैं लेकिन पुनर्वस हुए दी नक्षत्रा आ गया तो वही मिथुन राशी के जजातक होंगे वो थोड़े से शांत समझदार आपको नजर आएंगे ग्यान उ योगों को वात का आक्रमन जादा हो सकता है यानि कि वायू के अतिक्रमन से श्वांस की नलियों में परशानी आ जाना तो आप प्राणायाम कीजिए आप योगा कीजिए ताकि अंदर की जो आपकी वायू है प्राण पान व्यान उदान समान है ना और बाहर जो आप श्व सिदे एफेक्ट होगा आपकी श्वांस की नलिया सिदे-सिदे एफेक्ट हो जाएंगे और बहुत प्रॉब्लम्स आ जाएंगे इसलिए आपको विशेश करके प्राणायाम और योगा से प्रेम करना है यदि आप चाहते हैं कि आपके जीवन में हेल्थ हमेशा अच्छी बनी जाएंगे प्रेमारों और योटार योट जआप सिदे एंगे स perse ब्सक्राणाव च्छर करेंगे वीरत बित्हां हमेullil İ